देश की पहली कार्पुरेट ट्रेन कही जाने वाली नई दिल्ली लखनव तेजस एक्सप्रेस में आज कल यात्रियों के लिए लखी ड्रा सुरू किया गया है यह ट्रेन IRCTC चलाती है और इसमें जादा यात्री सफर करें इसके लिए तमाम तरह की आकर्शक चीजों को सामिल किया गया है लेकिन नई दिल्ली से लखनव के बीच में चलने वाली तेजस में जादा संख्या में यात्री नहीं पहुँच रहे हैं ट्रेन खाली खाली चल रही है लिहाजा लोगों को अकर्शित करने के लिए IRCTC ने लखी ड्रा की सुरुआत की है यह लखी ड्रा 27 अगस से 6 सितंबर के बीच में चलने वाली तेजस में सफर करने वाले यात्रियों के लिए निकाला जा रहा है इस लखी ड्रा के तहट चेर कार में सफर करने वाले 10 लोगों और एग्जिक्यूट्व क्लास में सफर करने वाले 3 लोगों को गिफ्ट दिया जा रहा है जिस व्यक्तिकाल लखी ड्रा निकलेगा उसको दिये जाने वाले गिफ्ट की कीमत है 500 रुपए IRCTC ने ट्रेन में यह लखी ड्रा सुरू कर दिया है और लखी ड्रा जीतने वाले लोगों को तोफाद दिया जा रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यात्री खुसी खुसी यह लखी ड्रा में निकली हुई चीजों को ले रहे हैं और IRCTC के कर्बचारी जो यात्री इनाम जीत रहे हैं उनको यह इनाम जाकर दे रहे हैं और साथ में फोटो भी खीच रहे हैं कुल मिलाकर यह मार्केटिंग गिमिक है जिसमें जादा से जादा लोग आकरश्ट हों और कहीं न कहीं इसमें इस ट्रेन की अगर हम बात करते हैं तो कई खुबियां हैं इसकी अगर हम डिब्बे की बात करें तो आराम दायक बैठने का इंतजाम है और साथी साथ इसकी टाइमिंग तम फिक्स है और जिस टाइम पर चलती है अगर उससे ये लेट पहुंशती है तो यात्रियों को देरी से चलने की वजह से जो दिक्कत होती है उसके एवज में IR RCTC हरजाना भी देती है और इस ट्रेन में खाने पीने की भी अच्छी ब्युस्ता है तो कहीं न कहीं यात्रियों को लुभाने के लिए ये इसकीम सुरू की गई है यह है जारखंड का कंदराई स्टेशन यहाँ पर रेल यात्रियों को बहतर सुविधाएं देने के लिए फुट ओवर ब्रिज बनाया जा रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से रेलवे स्टेशन पर गर्डर लांचिंग की जा रही है यह फुट ओवर ब्रिज बनाने के लिए यहाँ पर ब्लॉक लिया गया है यानि यहाँ पर इस दोरान कोई ट्रेन नहीं निकलेगी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पूरी ब्योस्था की गई है और यहाँ जो कर्मचारी है वो लगातार काम कर रहे हैं क्योंकि इस फु कर दिया जाना है तो यहाँ भारी भरकम गर्डर लगाए गए हैं और उसके लिए क्रेन का इंतजाम किया गया है और रात दिन यहाँ पर काम किया जा रहा है क्योंकि कोरोना के दौरान तमाम चीजें ऐसी हैं जिन पर रेलवे ने पूरा फोकस किया है और उसमें यात्री स्ट्रक्चर का काम है वो हम कह सकते हैं कोरोना काल में बक्फू भी किया जा रहा है भारती रेलवे देश के अलग-अलग जगहों पर ट्रेनों की साफ सफाई के लिए आट्रोमेटिक पूर्च वासिंग प्लांट लगा रही है इसी सिल्चले में गुजरात के गांधी धाम पूर्च वीपूर में आटोमेटिक वासिंग प्लांट कर दिया गया है यह वासिंग प्लांट कम समय में बहतरी क्वाल्टी की दुलाई करने में सक्षम है यहां पर एक ट्रेन को 10 मिनट के भी तक साफ कर लिया जाता है खास बात यह है कि यह आटोमेटिक वासिंग प्लां इतने माल भी किया जाता है